Hello everyone, I am Neha and welcome back to my channel. In this video we will talk about MPC-002 Block 2 and Unit 2 Cognitive Development, Social Development, Emotional Development and Moral Development, जो कि मिडिल चाइल्डहुड हम डिस्कस कर रहे थे यूनिट में, ठीक है। एंड इसी को लेट चाइल्डहुड और Early School Years age भी कहा जाता है। इसमें किस तरीके से बच्चों का cognitive development होता है, किस तरीके से सोशल, इमोशनल और मोरल डेवलपमेंट होता है, वन बाय वन इसको हम डिस्कस करेंगे। In this video we will talk about cognitive development. इससे पहले कि ब्लॉक टू का यूनिट वन कंप्लीट हो चुका है, वीडियो अपलोडेड है, आप जाके देख सकते हो मेरे चैनल पे। एंड ब्लॉक वन के सारे टॉपिक अपलोडेड हैं, उसको भी आप देख सकते हो, ठीक है। तो जो कि आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। स्टार्ट करने से पहले अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना फॉर मोर वीडियोस। सो, आप लोग जानते हैं कि cognitive development का मतलब क्या होता है कि cognitive development में हम ये फोकस करते हैं कि बच्चे जो होते हैं उनका interaction of thinking and emotions, creativity और जो प्रॉब्लम सॉल्विंग की एबिलिटीज़ होती है वो किस हद तक उसे सॉल्व कर सकते हैं और क्यों जो उनका वे है वो किस तरीके का वे है जिसे वो करते हैं। तो इसी को हम चेक करेंगे कि किस तरीके से उनका ये thinking process, creativity, emotions develop होता है, जो कि मिडिल चाइल्डहुड पीरियड में होता है। मिडिल चाइल्डहुड, लेट चाइल्डहुड और इसी को Early School Year of age भी कहते हैं, ठीक है, जो कि सिक्स टू इलेवन ईयर्स तक होता है। बट यहाँ पर हम पियाजे की बात कर रहे हैं तो पियाजे ने दिया है सेवन टू, उन्होंने आपको पता है कि फोर स्टेजेस दिए थे, जिसमें first stage sensory motor stage था, जो इन्फेंसी का cognitive development था, उसमें हम डिस्कस कर चुके हैं। सेकंड में जो अर्ली चाइल्डहुड था टू टू सेवन ईयर्स, इसको प्री ऑपरेशनल स्टेज, इसको हमने डिस्कस किया था। In this video we will discuss about concrete operational, जैसा कि मैंने बताया सेवन टू ट्वेल्व ईयर्स बताया था पियाजे ने, ठीक है। तो सबसे पहले हम Concrete और operation की मीनिंग को समझते हैं। Concrete का मतलब होता है कि logically, हमारे logically हम क्या करते हैं, अपने real world को, इवेंट्स को एक्सपीरियंस कर सकते हैं। ये एबिलिटी हमारे अंदर इंक्रीज़ हो जाती है इस स्टेज तक, ठीक है। और operation का मतलब होता है कि जो हमारे flexible mental actions होते हैं वो कंबाइन होने लगते हैं with one another to solve problems. एक प्रॉब्लम से हम दूसरे प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, कंबाइन होने लगती हैं वो चीज़ें। तो Concrete operation इसीलिए इसका नाम रखा है इन्होंने, ठीक है।
तो पियाजे ने इस स्टेज पर Concrete ऑपरेशनल पे सिक्स कैरेक्टराइज्ड दिए, जिसमें से फर्स्ट था decentering, conservation, reversibility, classification, seriation and transitivity. तो इसी को हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो decentration में उन्होंने बताया कि जो बच्चे होते हैं इस स्टेज में वो डिसेंटर हो जाते हैं, their thinking taking into account several aspects and events at the same time. मतलब कि एक किसी सिचुएशन के लिए वो बहुत सारे आस्पेक्ट्स और इवेंट्स को देखते हैं, ठीक है, तब जाके उस वर्क को वो करते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल कि मान लीजिए कि एक बच्चा है जो बाइक चलाना उसको बहुत ही ज़्यादा पसंद है, ठीक है, तो उसका ये पॉइंट क्लियर हो जाता है कि अगर मेरा पॉइंट ये है कि मुझे बाइक चलाना पसंद है तो इसका मतलब ये नहीं है कि मेरे जो सारे फ्रेंड्स हैं उनको भी बाइक चलाना पसंद हो, उनको अदर स्पोर्ट्स गेम्स भी पसंद आ सकते हैं। जैसे आजकल स्केटिंग हो गए हैं, कराटे हो गए हैं, ये सारी क्रिकेट, ये सारी चीज़ें हो सकता है उनको पसंद हो। तो इस तरीके से उनका जो थिंकिंग वे होता है, सेम टाइम पर बहुत सारे एस्पेक्ट क्या होते हैं, वर्क करते हैं। तो ये होता है decentration, ठीक है। आते हैं नेक्स्ट में Transitivity. Transitivity में क्या होता है कि बच्चे रिकॉग्नाइज कर लेते हैं रिलेशनशिप अमंग वेरियस थिंग और सीरियल ऑर्डर। मान लीजिए उनके बहुत सारे फ्रेंड्स हैं और वो कौन टॉल है कौन शॉर्ट है ऐसे बात कर रहे हैं एक दूसरे में, तो मान लीजिए उनका फ्रेंड राहुल है तो वो बोल सकते हैं कि राहुल मुझसे टॉल है, ठीक है। या फिर कोई कृष्णा नाम का बच्चा है तो वो बोलेंगे कि कृष्णा मुझसे शॉर्ट है, इसीलिए ये पिक्चर्स यहाँ पर दिए मैंने। तो बच्चे ये जो टॉल और शॉर्ट की चीज़ होती है ना, सीरियल ऑर्डर, ये उनको रिकॉग्नाइज होने लगता है, ठीक है। अब आते हैं Seriation में। Seriation भी जैसे हमने अभी बात की Transitivity की, तो सेम वैसे ही होता है, सीरियल में चीज़ें लगाते हैं, बट यहाँ पर एक चीज़ मैटर करती है कि उस ऑब्जेक्ट के हाइट, वेट एंड और इम्पोर्टेंस, अदर कैरेक्टरिस्टिक्स भी इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है, जिसको उनको सीरीज़ में लगाना होता है। अब मान लीजिए कि ये जो सर्कल है, एक सर्कल दे दिया गया, एक इस साइज़ का ट्रायंगल दे दिया गया और इस साइज़ का, अ, स्क्वायर दे दिया गया बच्चे को।
तो उन्हें करना है कि साइज़ के अकॉर्डिंग और उनकी जो वेट है वो भी डिफरेंट डिफरेंट है। पता ही चल जाएगा हाथ से उठाने से बच्चों को कि कौन सा ज़्यादा भारी है, कौन सा कम भारी है। तो बच्चे क्या करेंगे, उसके वेट और हाइट के अकॉर्डिंग उनको सीरीज़ में लगाना सीख जाएँगे। ठीक है, ये Seriation के अंडर में आता है। आप Transitivity और Seriation में कंफ्यूज मत होना। ओके, अब आते हैं classification. Classification में बच्चे क्या होते हैं कि शेप, साइज़, अमाउंट की वजह से और कलर की वजह से बच्चे ऑब्जेक्ट को समझने लगते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल से ही इसको भी समझते हैं। जैसे यहाँ पे बहुत सारे बियर और डॉग के पिक्चर्स दे दी गई, डिफरेंट डिफरेंट कलर और डिफरेंट डिफरेंट साइज़। तो कलर और साइज़ जो है अगर उनको अलग-अलग ब्रैकेट में रखने के लिए बोला गया उठा के, तो वो इस चीज़ को रिकॉग्नाइज़ करने लगते हैं कि रेड जो बियर है, जो बड़ा साइज़ है वो इसमें आएगा, जो छोटा साइज़ है वो इसमें आएगा, तो रेड येलो जो है वो नेक्स्ट ब्रैकेट में आएगा। ठीक है, तो इस तरीके से वो डिफरेंट डिफरेंट रिकॉग्नाइज़ करके वो बॉक्स में कलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, classification करना शुरू कर देते हैं। Reversibility, Reversibility में उन्हें ये पता चल जाता है कि जो ओरिजिनल मैटर्स होते हैं, ठीक है, वो रिवर्स कुछ हो सकते हैं, कुछ नहीं हो सकते हैं। इरिवर्सिबिलिटी जो कि प्री ऑपरेशनल स्टेज में नहीं डेवलप हो पाती है, इस स्टेज में डेवलप हो जाती है। जैसे हम देखते हैं कि कर्ड मिल्क में रिवर्स नहीं हो सकता है। ठीक है, टूटी हुई एक बॉटल टूट जाती है तो वो फिर दोबारा सही नहीं हो सकती है। एक पौधा अगर डेवलप हो जाता है तो वो दोबारा पौधा नहीं बन सकता है। एक कैंडल है जो अगर उसको जला दिया गया तो वो मेल्ट हो जाएगी, वो दोबारा नहीं जल सकती है, दोबारा कैंडल नहीं बन सकती है। ठीक है, तो ये चीज़ें उनको पता चल जाती है। और कुछ ऐसे भी होती हैं कि जो रिवर्स हो सकती हैं, जैसे वाटर आइस बन सकता है और आइस भी वाटर बन सकता है। तो इस स्टेज में इनकी इतनी डेवलपमेंट हो जाती है कि कौन सी चीज़ रिवर्स हो सकती है, कौन सी चीज़ इरिवर्स हो सकती है। ठीक है, conservation, conservation की बात हमने प्री ऑपरेशनल स्टेज में की थी, जिसमें लैक ऑफ conservation था। मीन्स कि बच्चे को अगर किसी कंटेनर और शेप, किसी का साइज़ अगर सेम रखा गया है बट उस कंटेनर का जो साइज़ है वो डिफरेंट कर दिया गया है, तो बच्चा ये सोचेगा कि जो बड़ी साइज़ दिख रही है, जैसे इस पिक्चर्स में आप देख रहे हो, जो बड़ा साइज़ दिख रहा है वो ज़्यादा अमाउंट उसमें वाटर होगा, इसमें कम होगा। प्री ऑपरेशनल स्टेज में बच्चे यही सोचते हैं, बट इस स्टेज में, Concrete-operation stage में बच्चे ये समझ जाते हैं कि दोनों ग्लास का जो वाटर है वो इक्वल है। ठीक है, सिर्फ कंटेनर चेंज करने की वजह से या शेप चेंज होने की वजह से वाटर ज़्यादा या कम नहीं होगा, ठीक है, उसके अमाउंट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ओके, अब ऐसे ही यहाँ पे भी कुछ चीज़ें हैं, जैसे कि दो क्ले के राउंड शेप में लेते हैं दो क्ले, और उसको अगर प्री operation stage में आप दिखाओगे तो बच्चों को ये इक्वल लगेगा, बट अगर इन्हीं दोनों शेप को, अगर इस शेप को आप इसमें कन्वर्ट कर देते हैं तो उन्हें लगेगा कि ये ज़्यादा है और ये कम है, ठीक है। बट इन दिस stage बच्चों को पता है कि दोनों का साइज़ सेम था, बस उसके शेप को चेंज किया गया है, तो इसकी वजह से वो छोटे बड़े नहीं होंगे, वो इक्वल अमाउंट में होंगे, ठीक है। ओके, अब ये बॉल्स का भी सेम यही है कि ये नीचे वाला जो बॉल्स है ये अगर ज़्यादा एरिया कवर कर रहा है और ऊपर वाले बॉल्स कम एरिया कवर कर रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये ज़्यादा है और ये कम है, क्योंकि इस स्टेज तक बच्चों की जो एडिशन, डिवीज़न, आइडेंटिफिकेशन, जो मैथमेटिकल operation है वो भी डेवलप हो जाता है। ओके, और न्यू सेंट्रिज्म, हमने अभी सिक्स कैटेगरीज को पढ़ा जो कि डेवलप होता है अकॉर्डिंग टू पियाजे। पियाजे ने अ न्यू सेंट्रिज्म को भी दिया था जिसमें उन्होंने थ्री अमाउंट टास्क दिए थे। ओके, आप इसको अच्छे से पढ़ना, जैसे कि हमने प्री ऑपरेशनल स्टेज में डिस्कस किया था कि बच्चों का प्री ऑपरेशनल स्टेज में दूसरों के पर्सपेक्टिव को, वो पॉइंट ऑफ व्यू को समझ नहीं पाते हैं। जैसे कि हमने टॉय की शेयर, टॉय शेयरिंग की बात की थी, तो इस स्टेज में बच्चों को जो शेयरिंग चीज़ होती है वो समझ नहीं आती है, बट इस स्टेज में बच्चों को वो चीज़ समझ में आने लगती है कि ज़रूरी नहीं है कि जो हमारा पॉइंट ऑफ व्यू हो वो दूसरों का भी पॉइंट ऑफ व्यू हो, ठीक है। ये डिफरेंस उनको इस स्टेज में समझ में आने लगता है। तो उसके लिए पियाजे ने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसका नाम रखा था थ्री माउंटेन एक्सपेरिमेंट। अब इसमें क्या था, जैसे कि आप फर्स्ट पिक्चर में देख सकते हो कि एक साइड में एक बच्चे को बैठाया गया, दूसरे साइड में एक डॉल को, ठीक है। सो एक पिक्चर्स में आप देख सकते हो एक साइड में एक बच्ची बैठी है और यहाँ पे थ्री माउंटेन्स हैं, ठीक है। अब इस बच्ची को का तीन या चार पिक्चर्स यहाँ पे रख दी जाती हैं और उन्हें ये पूछा जाता है कि आप अपनी डायरेक्शन से ये बताओ कि कौन सी पिक्चर इन माउंट से मैच होती हैं। तो बच्ची सेलेक्ट करती है एक पिक्चर, फिर उसी में सेम इस डॉल को वहाँ पे रख कर पूछा जाता है कि अच्छा ये बताओ कि डॉल किस को कौन सी पिक्चर अगर वो उससे सेलेक्ट करना होगा तो करेगी, तो वो सेम पिक्चर को सेलेक्ट करती है, ठीक है। अब इसी डॉल को, जैसे कि मैंने सेकंड पिक्चर लिया है, इसी डॉल को अगर उसके लेफ़्ट राइट इस तरीके से अगर घुमा के देखा जाए तो फिर क्या होगा, मे बी हो सकता है कि बच्चा उस चीज़ का आंसर दे दे, ठीक है, बट ये जो पर्सपेक्टिव होता है ये टाइम टू टाइम इम्प्रूव होता है। ज-, अगर इसको आप सेवन एट ईयर्स के बच्चे से पूछेंगे तो मे बी उसकी अपनी डायरेक्शन से वो सही बता सके, लेकिन दूसरी डायरेक्शन से वो मे बी राइट आंसर ना दे पाए, जो कि हाइपोथेटिकली फिट नहीं बैठेगी अगर हम उसको चेंज कर देते हैं। बट इलेवन और ट्वेल्व ईयर्स तक बच्चों की इस तरीके की जो डेवलप हो जाती है पर्सपेक्टिव और थिंकिंग, ठीक है, कि अगर अदर साइड से भी हम देखते हैं तो किस तरीके से, किस तरीके की पिक्चर्स दिखाई देगी। जैसे ये मैंने यहाँ दिखाई है कि ये पिक्चर्स हैं, ठीक है, जो पियाजे हैं या फिर कोई और टीचर है उनका पॉइंट्स ऑफ व्यू ये है और चाइल्ड का ये है, तो वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करने लगते हैं कि हाँ ज़रूरी नहीं है कि अगर मुझे इस तरीके का दिख रहा है ये माउंटेन तो हो सकता है कि जो पर्सन मुझसे पूछ रहा है उसका पॉइंट्स ऑफ व्यू भी अलग हो सकता है, ठीक है। तो ये एक परसेप्शन बच्चों का डेवलप हो जाता है। नेक्स्ट है logical reasoning. ये बच्चों का Concrete-operation stage में डेवलप होता है, जिसमें बच्चे सिर्फ Inductive reasoning को डेवलप कर सकते हैं, डिडक्टिव को नहीं, ठीक है। इस बात का आप ध्यान रखना, मे बी आप नेट की एग्ज़ाम दे रहे हो या किस, किसी टीचिंग का एग्ज़ाम दे रहे हो तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि किस स्टेज में Inductive reasoning का डेवलपमेंट होता है या किस स्टेज में इंडक्टिव का। तो इस Concrete operation में बच्चों का Inductive reasoning डेवलप होता है, ठीक है, डिडक्टिव नहीं। तो इस स्टेज में बच्चे क्या करते हैं, कुछ रूल्स और ऑपरेशंस को सीखते हैं और उसको अप्लाई करते हैं अपने रियल लेवल पे, ठीक है। On interpersonal level this reasoning forms the foundation of empathy. जैसे कि यहाँ पे मैंने एक एग्जांपल दिया है कि अगर मान लीजिए एक बच्चे का ऑब्जर्वेशन होता है, बच्चे का हाथ जल जाता है गर्म हॉट स्टोव से, तो वो एनालाइज करते हैं कि सारे स्टोव जो हैं वो इसी तरीके से वर्क करते हैं, ठीक है। तो उनकी एक थ्योरी क्रिएट हो जाती है अपनी कि I should be careful around the stove, ठीक है। तो इस तरीके की जो बच्चों की इंडक्टिव, इंडक्शन रीजनिंग डेवलप हो जाती है जो ऑब्जर्व करके वो सीखते हैं, ठीक है। तो ये थे cognitive development during middle childhood, late childhood and early school years, ठीक है, ऑफ एज। आप इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, ठीक है, और इसका Three mountain task भी अच्छे से कर लेना प्रिपेयर। अगर एग्ज़ाम में आता है वेरी शॉर्ट क्वेश्चन में या शॉर्ट क्वेश्चन में है तो आप लिख सकते हो इस एक्सपेरिमेंट को।
ठीक है, तो आई होप ये टॉपिक, टॉपिक आपको पसंद में आया, समझ में आया हो। तो समझ में आया तो प्लीज़ लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें फॉर मोर वीडियोस। ऐसे ही मेरी वीडियोस को देखते रहिए। Thanks for watching.